गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ रिटेनिंग वॉल इसे प्रतिधारक दीवार कहते हैं। ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं, इसे सेक्शन कहते हैं और इधर वाले को एलिवेशन कहते हैं। आपने इसका आरसीसी में यूज़ वगैरह पढ़ा हुआ है। आज मैं इसकी ड्राइंग के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ। इसमें सबसे पहले नीचे का हिस्सा जो होता है, ये फाउंडेशन वाला हिस्सा होता है। इसमें टो और हील होती है। हील की जो मोटाई है, वो 50 है। आप सभी को पता ही है कि जितने भी रेनफोर्समेंट स्ट्रक्चर्स होते हैं, सब में कवर दिया जाता है। तो वो कवर यहाँ पे 50 एम mm का है। हर जगह पे आपको रेनफोर्समेंट के चारों तरफ़ कवर है। इसके बाद में सबसे पहले नीचे से स्टार्ट करते हैं। नीचे का रेनफोर्समेंट इसमें दे रखा है डिस्ट्रीब्यूशन बार और मेन बार। डिस्ट्रीब्यूशन बार आपकी ये दे रखी है और मेन बार ये दे रखी है। डिस्ट्रीब्यूशन बार है ये वाली, ये जो डॉटेड दे रखी है और मेन बार है जो सीधी लाइन से दिख रही है आपको। इसके बाद में जो आप आगे जाएँगे तो इसमें स्ट्रक्चर को जो रेनफोर्समेंट है उसको हुक्स दिए गए हैं ताकि कंक्रीट में पकड़ बना के रखे। और जो इसकी नीचे की साइड स्टेम है रिटेनिंग वॉल की, उसको थोड़ा मोटा रखा जाता है, ऊपर की तरफ़ थोड़ा पतला रखा जाता है, ताकि इसका जो वेट है, सेल्फ वेट, वो ऊपर कम रहे, नीचे ज़्यादा सेल्फ वेट भी ज़्यादा रहे और दूसरा नीचे से स्ट्रॉन्ग भी ज़्यादा रहे। जैसे पेड़ का तना होता है, ऊपर वो हल्का होता जाता है और नीचे की तरफ़ वो मोटा होता है तना। अब यहाँ पे हम बात करते हैं इसकी जो थिकनेस है वो 50 है। फिर इसके बाद में इसकी जो हुक्स, ये रेनफोर्समेंट है, यहाँ पे डायमेंशन लिखी हुई है 25 सेंटीमीटर ये वाले रेनफोर्समेंट की, इसमें भी इसकी डायमेंशन सारी दे रखी हैं। 16 एम एम मेन बार है, मेन बार जो है वो बिल्कुल सीधी लाइन से दिखाई दे रही है आपको। और इसके बाद में हम आगे बढ़ेंगे तो ये पीछे वाला रेनफोर्समेंट जो है ये है सिंपल केज की तरह होगा इस तरीके से। जब आप इसका एलिवेशन देखेंगे इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, सिंपल ये स्क्वायर के शेप में आएगा, आपस में डिस्टेंस वगैरह सब प्रॉपर है इसमें, सॉरी रेक्टेंगल की तरह आएगा, क्योंकि जो नीचे वाली एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा वर्टिकल बार्स हैं वो हैं बारह एम एम ये वाली जो बार है, और इनकी स्पेसिंग है थर्टी सेंटीमीटर आपस में, जो इस तरीके से बार्स हैं वो इस तरीके से हैं। इसके बाद जो डिस्ट्रीब्यूशन बार है वो इस तरीके से है, जैसे ये वर्टिकल बार हो गई, इसके बाद में डिस्ट्रीब्यूशन बार इस तरीके से सीधी। इसके आगे फिर हम इस साइड में ज़्यादा एलिवेशन में दिक्कत आएगी नहीं समझने में, इसलिए हमने इस साइड का जो एलिवेशन है वो आपको इस साइड में दिखाया हुआ है। इसको समझाने के लिए पहले इधर से बात कर लेते हैं। यहाँ पे रीइंफोर्समेंट जो गया हुआ है वो नीचे से मैंने जैसा आपको बताया कि नीचे की तरफ में रेनफोर्समेंट ज़्यादा रहेगा ताकि नीचे जो स्टेम है उसका वो स्ट्रॉन्ग रहे। ऊपर रेनफोर्समेंट की वजह से जो वेट होता है उसको कम किया गया है, कंक्रीट का भी वेट कम होता है तो ऊपर टेपर दिया गया उसमें। यहाँ से रेनफोर्समेंट जो गया है 1.6 मीटर की लेंथ पे ये कर्टेल्ड हुआ है। इसके बाद 3.6 मीटर पे ये कर्टेल्ड हुआ है एंड देन ये पूरा ऊपर तक गया ही हुआ है। अब यहाँ पे इसकी स्पेसिंग और यहाँ पे इसकी डाया की बात कर लेते हैं रेनफोर्समेंट की। डिस्ट्रीब्यूशन बार्स आपको दिख ही रही हैं, ये डिस्ट्रीब्यूशन बार्स हैं जो डॉट हैं। जो डिस्ट्रीब्यूशन बार है वो 10 सेंटीमीटर की स्पेसिंग पे है आपस में, यहाँ पे इस तरीके से ये सब 10 सेंटीमीटर की स्पेसिंग पे हैं आपस में डिस्ट्रीब्यूशन बार। इसके बाद में मेन बार पे आते हैं, जो कि मेन बार है ये वाली जो वर्टिकल है। इसमें मेन बार की डाया है बाईस एम एम और आपस में स्पेसिंग नीचे की तरफ में है ये इस तरीके से 10 सेंटीमीटर की, यहाँ हंड्रेड एम एम लिख रखा है। और ये आपस में स्पेसिंग यहाँ से यहाँ तक में इसी लेंथ तक ये कर्टेल्ड हो गई है। फिर देन ऊपर की साइड में जो मेन बार रह जाती है वो है बाईस एम एम की, वही बार है जो ये वाली है। इसकी आपस में स्पेसिंग रह जाती है ट्वेंटी सेंटीमीटर जो ये वाली है। इसके बाद में आगे आती है आपकी मेन बार जो ये वाली है। ये मेन बार इसका डाया है बाईस एम एम और इसकी स्पेसिंग है फोर्टी सेंटीमीटर इस तरीके से। इसके बाद में इस साइड में जो है ये कंटिन्यू का साइन मैंने दिखा दिया, ये कंटिन्यू है, वॉल है इसलिए। अगर इसमें कोई भी दिक्कत होती है आप लोगों को आप पूछ सकते हैं, कुछ रह गया हो, मे बी हो सकता है कुछ रह गया हो तो आप पूछ सकते हैं और अच्छे से इसको समझने के प्रयास करें। ना समझ में आए तो आप पूछ लें, ठीक है। अब इसे बना के देखिएगा।